हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे इसी यूट्यूब के चैनल में अगर गाईज यहाँ पे आप लोग को फ्लिप कार्ट के एप्लिकेशन पर इस तरीके से प्रॉब्लम आता है जब भी आप लोग वाइस सर्च करते हैं तब आपको यह प्रॉब्लम आती है अप लोगों को इस प्रॉब्लम को सॉल्फो करने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे अपने फोन पर सैटिंग को open करना है उसके बाद यहां पे आप लोगों को एपलिकेशन वाले ऑप्षन पर जाना है उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को manage application पर जाना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से सर्च बार पे आपको इस तरीके से फिलिप कार्ट लिख लेना है फिलिप कार्ट लिखने के बाद आपके सामने यह application आएगा तो आप लोग उसको open कर लिजिए open करने के बाद यहाँ पे आपको application permission पे जाना है और फिर यहाँ पे आप लोगों को microphone का जो permission है guys उसको इस तरीके से allow कर देना है तो यहाँ पे आप लोगों को जितना भी permission मंगता है सभी permissions को guys यहाँ पे आप लोग allow कर लिजिए तो यहाँ पे आप लोग सभी permissions को allow करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएंगी तो आप लोग इस तरीके से इस प्रॉब्लम को solve कर पाएंगे गाईज तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और गाईज हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए तो चलिए गाईज मिलते हैं नेस्ट वीडियो में